जय हिंद all of you. CCTNS इसकी फुल फॉर्म है crime and criminal tracking networking and system. Online work in police station, जितना भी ONLINE WORK POLICE STATION पर हो रहा है वो सीसीटीएनएस पर ही किया जा रहा है। इसका क्वेश्चंस पूछ लिया जा सकता है स्टूडेंट से कि सीसीटीएनएस क्या है, इसके बारे में जानते हैं। सीसीटीएनएस योजना भारत सरकार द्वारा 2009 में लाई गई। इस योजना को लागू करने के लिए NCRB national crime record bureau New Delhi को नोडल एजेंसी बनाया गया और विप्रो कंपनी के माध्यम से software CS mean core application software विकसित किया। सीसीटीएनएस प्रोजेक्ट के तहत नेटवर्क कनेक्टिविटी प्रदान करने के लिए वर्ष 2011 में एनसीआरबी और बीएसएनएल के बीच समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इसमें नोडल एजेंसी है एनसीआरबी और operating system Windows, Linux, browser bands based है। डेटा फीडिंग्स थाना स्तर पर, citizen interface, facility of online complaint and facility of printed FIR for complaint. CCTNS का उद्देश्य ई गवर्नर के सिद्धांतों को अपनाते हुए एक व्यापक और एकीकृत प्रणाली का निर्माण करना, जिससे पुलिस सेवाओं की दक्षता और प्रभावशीलता को बढ़ाने के लिए अपराधियों एवं अपराधों की एक राष्ट्रव्यापी आधारभूत नेटवर्क संरचना तैयार की जाए। गृह मंत्रालय ने राष्ट्रीय स्तर पर सीसीटीएनएस की सुविधा दे, को देश के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के सभी पुलिस स्टेशन में लागू किया है। इसके कारण अपराध और अपराधियों से संबंधित सूचनाओं का एकीकरण, सूचना साझाकरण व रिपोर्ट दर्ज करने हेतु एक राष्ट्रीय स्तर के पोर्टल का प्रयोग किया गया है। इनको राज्य स्तर पर SCRB state crime record bureau जोड़ती है। सीसीटीएनएस राजस्थान में 2017 से स्टार्ट किया गया और जो मॉड्यूल्स इसमें हैं वो तो है ही, लेकिन आपकी आवश्यकता अनुसार इसमें नए मॉड्यूल्स जोड़े जा सकते हैं। वरिष्ठ अधिकारियों के कार्यालय क्षेत्राधिकार, अपर पुलिस अधीक्षक, पुलिस अधीक्षक, परिक्षेत्रीय कार्यालय, डीजीपी मुख्यालय, investigation agencies, CID, CB, EOW, police control room आदि को कंप्यूटराइज कर नेटवर्किंग के माध्यम से आपस में जोड़ने की व्यवस्था है। इस योजना के माध्यम से जनता घर से ही अपनी शिकायत कंप्यूटर पर इंटरनेट के माध्यम से दर्ज करा सकती है। प्रत्येक शिकायतकर्ता को एक यूनिक कोड दिया जाता है, जिसके माध्यम से अपनी शिकायत की कार्यवाही देख सकता है। इसमें चरित्र सत्यापन, लाइसेंस, आर्म्स लाइसेंस, धरना प्रदर्शन की अनुमति के लिए आवेदन करने की ऑनलाइन व्यवस्था है। इस योजना के अंतर्गत सारी डेटा फीडिंग थाने स्तर पर होती है। शिकायतकर्ता एफआईआर जब लॉज कराता है, एफआईआर लॉज होती है 154 सीआरपीसी के तहत, यानी एक सौ चौवन सीआरपीसी के तहत एफआईआर लॉज की जाती है और इसकी निःशुल्क प्रति शिकायतकर्ता को दी जाती है, वो धारा एक सौ चौवन सीआरपीसी की उपधारा दो के अंतर्गत दी जाती है। थानों में रजिस्टर ऑफलाइन थे, सारा काम पहले ऑफलाइन होता था। जब से सीसीटीएनएस स्टार्ट हुआ तो इससे जैसे ही एंट्रीज होती है हर एक चीज़ की, तो उसके रजिस्टर ऑटोमेटिकली जनरेट होने लगे। हमारे पुलिस स्टेशन पर जो रजिस्टर रखे जाते हैं, आरपीआर 1965 के नियम 3.35 के तहत रखे जाते हैं। सीसीटीएनएस से जो लाभ हुआ पुलिस विभाग को, जनता को, पुलिस विभाग को नंबर वन है मैनुअल कार्य में कमी, नंबर टू कोई भी रिपोर्ट शीघ्र निकाली जा सकती है, नंबर थ्री है डुप्लीकेट कार्य की आवश्यकता नहीं, थानों के रजिस्टर स्वतः ही संधारण हो जाएंगे, उच्चाधिकारीगण द्वारा ऑनलाइन मॉनिटरिंग व पुलिस विभाग में पारदर्शिता। जनता को इससे लाभ हुआ, घर से ही शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। अपराध व अपराधियों के बारे में गोपनीय सूचनाएं कंप्यूटर के माध्यम से दे सकते हैं तथा किराएदारों का सत्यापन, चरित्र सत्यापन, नौकरों का सत्यापन, आर्म्स लाइसेंस आदि का आवेदन कंप्यूटर ऑब्लिक इंटरनेट के माध्यम से अप्लाई किया जा सकता है।
सीसीटीएनएस के माध्यम से निम्नलिखित सेवाएं प्रदान की जा रही है। नंबर वन है, विभिन्न पुलिस थानों में, जिलों में तथा राज्यों के मुख्यालयों और अन्य एजेंसियों को राष्ट्रीय स्तर पर सूचना के संग्रहण, भंडारण, पुनः प्राप्ति, हस्तांतरण सुविधा प्रदान हो रही है। इससे अपराधियों से संबंधित सूचनाओं के एकत्रीकरण और उनको ट्रेस करने में आसानी हो रही है। सेकंड है, उच्चाधिकारियों की पुलिस बलों के बेहतर प्रयोग और प्रबंधन में सहायता प्राप्त हो रही है। थर्ड है, न्यायालयों में अपराधी की जांच और अभियोजन मामलों की प्रगति को भी ट्रेस किया जा रहा है। चौथा है, इससे कागजी कार्रवाई में कमी आ रही है, यानी कि पेपरलेस। वर्तमान में सीसीटीएनएस में कार्य कैसे किया जा रहा है? राज्य के किसी भी थाने में यदि कोई भी मामला दर्ज किया जा रहा है, उससे संबंधित सूचनाएं राष्ट्रीय स्तर के तंत्र पर भी अपडेट हो रही है। राष्ट्रीय स्तर के अपडेट होने से ये सूचनाएं संबंधित राज्य के अन्य थानों के साथ दूसरे राज्यों में भी अपडेट हो रही है, जिससे किसी मामले के समाधान में आसानी होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, यदि राजस्थान में किसी भी बालक या बालिका का कोई भी व्यक्ति की गुमशुदगी दर्ज होती है और वह दिल्ली चला जाता है, दिल्ली पुलिस को मिलता है, दिल्ली पुलिस CCTNS पोर्टल पर सर्च कर उसके विषय में जानकारी प्राप्त कर सकती है, यदि Rajasthan police ने जानकारी पोर्टल पर अपडेट की हो तो बच्चा तुरंत मिल सकता है। वाहनों के बारे में गुमशुदगी, चोरी, बरामद, पुनः खरीद, पंजीकरण आदि ये जानकारी बीमा एजेंसियों, आम लोगों व आरटीओ के लिए बेहद लाभकारी है। घरेलू कर्मचारियों के लिए ड्राइवर है, माली, गार्ड्स, नौकर व किराएदारों का पुलिस सत्यापन करा सकते हैं।